अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे किचन में बन रहा है तला हुआ गोश्त, जिसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है 500 ग्राम्स मटन। मैंने इसे कुकर में ही डाल लिया है। मैं इसमें वन टीस्पून सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, हाफ़ टी स्पून हल्दी। इन तीनों चीज़ों को डालकर अच्छे से मिक्स कर दें गोश्त में। और मैं अब इसमें one glass of water add कर रही हूँ। हम one glass of water add करके इसे गोश्त को अच्छे से गला लेंगे चार से पाँच सीटी आए तक। यहाँ पर हमारा गोश्त गल गया है, इसमें थोड़ा सा पानी है, मैं वो पानी सुखा लूँगी। यहाँ पर मैंने एक फ़ैन पैन ले लिया है, इसमें मैं हाफ़ कप ऑयल ऐड कर रही हूँ। इसमें हम गोश्त को फ्राई करेंगे। मैं यहाँ पर इसमें गोश्त ऐड कर रही हूँ। हम गो हमें गोश्त को अच्छे से फ्राई कर लेना है जब तक ये कड़क ना हो जाए। यहाँ पर हम गोश्त को अच्छे से फ्राई कर लेंगे जब तक ये अच्छे से लाल ना हो जाए। मैंने इसमें अभी मिर्ची ऐड नहीं की है, पहले हम गोश्त को अच्छे से फ्राई कर लेंगे, इसके बाद हम इसमें मिर्ची ऐड करेंगे। यहाँ पर हमारा गोश्त अच्छे से फ्राई हो गया है। अब मैं इसमें एक मीडियम साइज़ की प्याज, जिसे मैंने स्लाइसली कट कर लिया है, वो ऐड कर रही हूँ। हमें प्याज को भी गोश्त के साथ अच्छे से फ्राई कर लेना है। यहाँ पर हमारी प्याज अच्छे से फ्राई हो गई है। अब मैं इसमें one teaspoon red chilli powder add कर रही हूँ, हाफ़ टी स्पून सॉल्ट। सॉल्ट हमने पहले भी डाला था, इसलिए आप टेस्ट करके सॉल्ट डालें इसमें। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दें गोश्त के साथ। यहाँ पर मैं थोड़े से करी लीव्स और ग्रीन चिलीज़ ऐड कर रही हूँ चॉप कर कर। यहाँ पर हमारा तला हुआ गोश्त रेडी है। मैं इसके ऊपर हाफ़ लेमन जूस स्क्वीज़ कर रही हूँ। हम लेमन जूस डाल कर इसे मिक्स कर देंगे। अब मैं इसे डिश आउट कर लूँगी। यहाँ पर हमारा तला हुआ गोश्त रेडी है। आप इसे घर पर बनाइए, ट्राई करिए, बहुत टेस्टी बना है। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।
अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए। अल्लाह हाफिज़।